तो दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ नया लेके आया हूँ। देखो इस चैनल पर मैं थोड़ी डिफरेंट वीडियो डालने वाला हूँ। सो अगर मेन वैसे ही वीडियो देखना चाहते हो आप तो आप पुरानी जैसी तो आप टेक्निकल सागर चैनल पर देख सकते हो, वहां भी वीडियोस आएंगी। लेकिन यहाँ मैं something computer related, cyber related चीज़ें डालने वाला हूँ। तो आज मैं कुछ दो सोल्यूशन लाया हूँ स्टोरेज डिवाइस बनाने के, कुछ अलग तरीका। देखो भाई ये ढाई इंच की हार्ड डिस्क है, आपको पता है ऐसी हार्ड डिस्क आपके लैपटॉप में लगी होती है, ये वाली, ठीक है। तो ये वाली जो होती हैं ये छोटी होती हैं, मैं जरा इसे फाड़ लेता हूँ। तीन हज़ार कुछ की मिली है मुझे वन टेराबाइट की, इसको जस्ट फाड़ लेते हैं यहाँ पर। सो, ये जो हार्ड डिस्क होती है ये ऐसी दिखती है, छोटी हार्ड डिस्क होती है ये। इसका केस आता है, मतलब इसको ना आप पोर्टेबल बना सकते हो। सो, इसके लिए एक केस आता है, ये दो सौ तीन सौ रुपये का आ जाता है, तीन हज़ार कुछ की ये मिल जाएगी वन टेराबाइट की। सो, आपको तीन हज़ार दो सौ या तीन हज़ार तीन सौ में एक वन टेराबाइट की पोर्टेबल हार्ड डिस्क तैयार हो जाएगी। मार्केट में जाओगे तो चार हज़ार पाँच हज़ार की एक पोर्टेबल हार्ड डिस्क मिलती है। सो आप बहुत पैसे बचा सकते हो गाइस। इस नॉर्मल दिखने वाली हार्ड डिस्क को आप पोर्टेबल हार्ड डिस्क बना सकते हो। अब मैं बताऊं आपको, ये बड़ी वाली जो हार्ड डिस्क आती है ना, बड़ी वाली, उसके भी केसिंग आते हैं, आ, लेकिन उसके लिए एक्सटर्नल पावर की ज़रूरत पड़ती है, because वो उसमें ज़्यादा बड़ा प्लेटर और बड़ा मशीनरी बहुत बड़ी होती है। सो उसको बारह वोल्ट की अलग ज़रूरत पड़ती है। उसमें एक अडेप्टर आता है, आप लगा सकते हो, लेकिन इसमें कोई अडेप्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती। और इसकी जो केसिंग आती है गाइज, ये ऐसे पैकेट में आती है ये। सो यहाँ पर थोड़ी बहुत अनबॉक्सिंग भी शायद आपको देखने को मिले इस चैनल पर, because ये थोड़ा सा कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक सेंट्रिक चैनल होने वाला है। और भी बहुत सारी यूनिक चीज़ें आएंगी जो टेक्निकल सागर पे नहीं आती, और जो टेक्निकल सागर पे आती वो भी आएंगी, पर जो टेक्निकल सागर पे नहीं आती वो भी आएंगी, ठीक है। तो ये केसिंग है, ऐसे इस पे पॉलिथीन है, ये ऐसे एकदम क्लियर केसिंग है, एकदम क्लियर केसिंग है, ठीक है। इसको कैसे करना है, यहाँ पर आ, ये खुलने वाला होगा इसका, मेरे ख्याल से ये ऐसे खुलेगा, कैसे खुलेगा ये, आ, ऐसे खुलेगा, ऐसे ऊपर स्लाइड होगा और ये ऐसे निकल जाएगा। तो ये दो पीस हो गए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ खांचे बने हुए हैं ये यहाँ पर। तो ये जो हार्ड डिस्क है ये इसमें जाएगी, ऐसे इसके अंदर जाएगी। तो यहाँ पर जस्ट हम इसको लगाते हैं और आप देख सकते हो बड़े प्यार से ये इसको हमने अंदर की तरफ ढकेल दिया, तो ये अब लग गई, ठीक है, इसमें लग गई। अब हम इसकी केसिंग को यहाँ ऐसे बंद कर देंगे, ये यहाँ से इसको ऐसे लगा के, बड़ा बड़ी प्यारी लगती है ये मुझे। मैंने एक मैं बना चुका हूँ ऐसी एक, तो ये ऐसे बंद हो गई गाइस। अब ये पूरी ऐसे एक हार्ड डिस्क बन गई। अब ये एक पोर्टेबल हार्ड डिस्क बन चुकी है। इसके साथ एक केबल भी मिलता है और इस केबल को आप ऐसे लगाइए और आपकी एक पोर्टेबल हार्ड डिस्क तैयार है वन टेराबाइट की। आप इसमें एक टेराबाइट तक डेटा स्टोर कर सकते हैं अपने लैपटॉप में, अपने मोबाइल फ़ोन में, अपने कंप्यूटर में। सो तीन हज़ार कुछ में ही आपकी वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क तैयार हो गई। सो एक सोल्यूशन मैंने आपको दिखाया। सो ये कोई भी लोकल दुकान से आप ले सकते हो, आ, कोई भी लोकल शॉप से खरीद लो, कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो होगा ऐसा कुछ है नहीं है और ना ही मैं कोई लिंक देने वाला हूँ। सो ये एक सोल्यूशन है।
अगला प्रोडक्ट जो मैं रिव्यू करने वाला हूँ या दिखाने वाला हूँ वो थोड़ा सा यूनिक है। ये थोड़ा सा डेटा होल्डर्स लोगों के लिए है। मतलब ये जो चीज़ आपको दिख रही है ये थोड़ी महंगी है, ये थोड़ी महंगी है, मतलब बहुत महंगी है, चार पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार, ऐसे अलग अलग रेट है। तो ये जो चीज़ है ये है माई बुक, डब्ल्यू डी की माई बुक। और ये कोई भी स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये सब मेरे ही खरीदे हुए माल मसाले हैं जो मैंने पहले खरीदे थे। सो ये क्या है मैं दिखाता हूँ आपको। सो यहाँ पर ऐसा पैकेजिंग मिलती है, ये इसके अंदर ऐसा कुछ मिलता है, इसको ऐसे आप खोल सकते हैं एंड यहाँ पर ये चीज़ मिलती है, प्लस यहाँ पर कुछ और आइटम भी मिलता है इसमें, ये अडेप्टर वगैरह मिलते हैं। मैंने आपको बताया ये बड़ी वाली है, हालांकि ये पहले से बनी हुई पोर्टेबल हार्ड डिस्क है, कुछ पेपर वर्क, और ये बॉक्स है खाली, इसको यहाँ कर देते हैं। अब ये ऐसे इसमें खांचे में मिलती है, ये ये मेन चीज़ है। तो ये जो आप देख रहे हो ना गाइज, ये एक बड़ी वाली हार्ड डिस्क है, प्लस इसमें फ़ैन भी है और कुछ भी है। तो ये माई बुक नाम की एक ऐसे इसके ऊपर रख सकते हैं आप, ऐसे रखिए इसको और इसको ऐसे रख दीजिए इसमें फंसा के ऐसे, और इसमें अडेप्टर लगता है, मेरे ख्याल से 12 वोल्ट का अडेप्टर होगा इसमें, हाँ if I am not wrong, इसके साथ 12 वोल्ट का अडेप्टर भी मिलता है। हाँ ये 12 वोल्ट का अडेप्टर मिलता है जिसके साथ के जो ये हैं ये मिल जाते हैं। सो ये अडेप्टर वॉल में जाएगा आपका, और ये जो तार है 12 वोल्ट का ये आपकी हार्ड डिस्क में जाएगा। आ, ये यहाँ पर पीछे मैं दिखाता हूँ आपको। हाँ बहुत शाइनी एकदम, देखो क्या चीज़ एकदम शाइन कर रही है, एकदम शाइन क्लीन है, नहीं है। तो यहाँ पर दो केबल लगेंगे, पहला केबल लगेगा डेटा का और दूसरा लगेगा आपका ये पावर अडेप्टर का। इसको 12 वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, इसको लगा दीजिए और इसका केबल, ये वाला केबल यहाँ लगा के अपने कंप्यूटर में लगा दीजिए। सो ये आपको प्रोवाइड करेगा चार टेराबाइट स्टोरेज। मतलब ये जो चीज़ है चमचमाती हुई डब्ल्यू डी की तरफ से एक नया प्रोडक्ट है ये, आ, ये आपको चार टेराबाइट स्टोरेज प्रोवाइड करेगा। जो कंटेंट क्रिएटर हैं, यूट्यूबर्स हैं, या छुट्टी मनाने जाते हो, बहुत सारे डीएसएलआर के फोटोज़ हैं, हाई क्वालिटी फोटोज़ हैं, सब अपने फ़ोन में स्टोर करके नहीं रख सकते। तो ये बहुत अच्छा, इसके नीचे देखो ये रबर बेस दिया गया है, एकदम प्रॉपर वेंटिलेशन दी गई है, मीन्स इसको आप ट्वेंटी फोर सेवन ऑन रख सकते हो, नो प्रॉब्लम। यहाँ जस्ट ऐसे रखिए इसको, अपने कंप्यूटर के साथ अटैच कर दीजिए। और अगर आपके कंप्यूटर में स्टोरेज इतना नहीं है या लैपटॉप में इतना स्टोरेज नहीं है, सो बहुत स्टोरेज आपको ये माई बुक चार टेराबाइट की प्रोवाइड करती है। सो आज मैंने दो सोल्यूशन बताया आपको। अगर आपके पास बहुत पैसे हैं, दस हज़ार वगैरह, कोई पैसे की कोई इशू नहीं है, तो आप इस तरह की चीज़ें खरीद सकते हैं। इसमें आप बहुत डेटा स्टोर करके रख सकते हैं। चार टेराबाइट, चार टेराबाइट बहुत डेटा होता है। एक यूट्यूबर के लिए भी बहुत है अगर जो अपना लोकल फाइल स्टोर करके रखता है, बट एक नॉर्मल इंसान के लिए तो चार terabyte it's more than enough. अगर आप बजट में चाहते हो, तीन हज़ार कुछ में चाहते हो, तो आप ऐसे खुद की एक हार्ड डिस्क बना सकते हो, केसिंग लेके और एक ढाई इंच वाली लैपटॉप की हार्ड डिस्क लेकर। लैपटॉप में इसको इस्तेमाल करना तो मैं रिकमेंड नहीं करता, बिकॉज हार्ड डिस्क आजकल थोड़ी सी ऑब्सोलीट हो गई है, मतलब पुरानी हो गई है, स्पीड इतनी अच्छी नहीं होती है, एस एस डी ही प्रेफर करता हूँ मैं। बट इन हार्ड डिस्क का इस्तेमाल करके आप ऐसे पोर्टेबल भी बना सकते हो केसिंग की मदद से। सो गाइज यहाँ पर मैंने आपको दो चीज़ें दिखाई, एक तो ये माई बुक दिखाई डब्ल्यू डी की, जो एक all in one storage solution है, और एक मैंने आपको दिखाई एक देसी जुगाड़ जो केसिंग आप खरीद कर लगा सकते हैं, रेमैक्स का केसिंग है, और ये डब्ल्यू डी की वेस्टर्न डिजिटल की एक हार्ड डिस्क है। आप सी गेट की ले सकते हैं, आप और कोई भी कंपनी की भी ले सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। आजकल तो सब अच्छी ही आ रही है, डब्ल्यू डी ग्रीन आ रही है, डब्ल्यू डी पर्पल आ रही है, सो जो सर्वेलेंस के लिए है वो नॉर्मल सिस्टम के लिए है, तो अलग अलग उसके हिसाब से आती है। बाराकुडा वाली सीरीज़ आती है बड़ी वाली, वो आप ट्राई कर सकते हैं। सो गाइज ये वीडियो आपको कैसी लगी? यहाँ पर मैंने आपको बताया स्टोरेज सोल्यूशन। अपने कमेंट्स में मुझे राय बताइए कि अगली क्या चीज़ आप देखना चाहोगे, यहाँ पर क्या Cyber सोल्यूशन देखना चाहोगे आप, तो उसके बारे में मैं बात करूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.